बारती क्रिशी मौनसून पर निर्वर है जिस साल अच्छी बारिश होती है उस साल बंपर पैदावार होती है और किसानों को फायदा होता है भारत में मौनसून जून के पहले सब्ता में प्रवेश कर जाता है उसके बाद किसान खरी फसलों में मुख्य रूप से धान की खेती करते हैं भारत की नीजी रवी मौसम पुर्वानुमान एजनसी स्काइमेट ने साल 2022 के लिए मौनसून पुर्वानुमान जारी कर दिया है पुर्वानुमान में यह उमीद की जा रही है कि साल 2022 का मौनसून लंबे समय तक रहेगा साथ ही अंदाजा लगाया गया है कि इस साल मौनसून समाने रहेगा और 98 फीजदी बारिश होगी हाला कि इस मार्जिन में 5 फीजदी का अंतर हो सकता है स्काइमेट ने अनुमान लगाया है कि जून से सितंबर तक 4 महीने की लंबी अबधी के दोरान 880.6 mm बारिश होगी 21 फरवरी 2022 को जारी अपने पहले के प्रारंबिक पुर्वानुमान में स्काइमेट ने मौनसून 2022 को समाने होने का आकलन किया था और अब भी इसे समाने बनाये रखा है साथ ही कहा गया है कि इस बार समाने वर्षा का प्रसार SPA का 96-104 फीजदी है स्काइमेट ने इस बार अल नीनों की घटना से इनकार किया है क्योंकि ला नीनों सर्दियों में कमजोर पड़ गया था पर ट्रेड विंड की हवाओं के मजबूत होने के कारण इसकी वापसी भी थम गई है स्काइमेट को उमीद है कि राजिस्थान और गुजरात के साथ साथ पुर्वतर छेतर के नागा लेंड, मनीपूर, मिजोराम और त्रीपूरा में पूरे मौसम में बारिश की कमी हो सकती है इसका मतलब ये है कि इन राज्यों में मौनसून की बारिश कम हो सकती है इसके अलावा केरल और उत्री आंतरी करनाटक में जुलाई और अगस्त के मुख्य मौनसून महीनों में कम बारिश होगी वहीं पंजाब, हरियाना और उत्तर प्रदेश, उत्तर भारत के क्रिशी छेत्र, महराष्टर और मध्य प्रदेश के वर्षा आधारी छेत्रों में समानने से अधिक वर्षा होगी मौनसून सीजन का पहला भाग बाद वाले की तुलना में बहतर रहने की उमीद है जून में मौनसून की अच्छी शुरुवात होने की संभावना है समय से देश में मौनसून की दस्तक देने की खबर किसानों को खुश करने वाली है क्योंकि समय से बारीमा होने पर किसान खरीव सीजन की खेती अच्छी तरीके से और समय पर कर पाते है स्काइमेट के मुताबिक जून महीने में मौनसुन दस्तक देगा जो चार महीने की लंबी अबदी के लिए सितंबर तक रहेगा इससे उम्मीद जताई जा रही है कि इस साल भी धान और मकई समेद खरीफ असलों की बंपर पैदावार होगी अब नहीं जाना पड़ेगा कही बिग ब्लिस दस मिनट में लाएगा आपके घर दूद और दही बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान